हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज हम आपके बायोलॉजी से महत्वपूर्ण 200 क्वेश्चन करेंगे जो कि आपके आने वाले मध्य प्रदेश पुलिस के एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगा। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। देखिए आपका पहला क्वेश्चन दे रहा है कि मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं, तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा 20 दांत। अगला क्वेश्चन है कि मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है, तो छोटी आंत में होता है। मनुष्य में पाचन क्रिया कहाँ से प्रारंभ होता है, तो मुख से प्रारंभ होता है। सर्वप्रथम रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किसने किया था, तो विलियम हार्वे के द्वारा किया गया था। पेसमेकर का संबंध किससे है, तो हृदय से है। पेसमेकर का कार्य क्या होता है, तो दिल की धड़कन आरंभ करना। अगला क्वेश्चन है कि गति प्रेरक किससे संबंधित है, तो आपके हृदय से संबंधित है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि सोते समय रक्तदाब में क्या परिवर्तन होता है, तो रक्तदाब आपका घट जाता है। तो इसे आप अच्छे से याद रखिएगा कि रक्तदाब आपका घट जाता है। अगला क्वेश्चन है कि मानव रुधिर का पीएच मान कितना होता है, तो 7.4 होता है। रक्त में पाई जाने वाली धातु कौन सा है, तो लोहा है। रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है, तो किडनी में होता है। अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं, तो छोटी आंत से। अगला क्वेश्चन है कि लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है, तो टाइलिन नामक एंजाइम पाया जाता है। पेट में भोजन को पचाने के लिए किसकी खास आवश्यकता होती है, तो एंजाइम की खास आवश्यकता होती है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि लार किसके पाचन में सहायक होता है, तो स्टार्च के। मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, तो इसे डायलिसिस कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि पाचन क्रिया में प्रोटीन किस पदार्थ में बदल जाता है, तो आपका एमिनो अम्ल में बदल जाता है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि वह अंग कौन सा है जो मानव शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को जमा करता है, तो वह आपका यकृत है। अगला क्वेश्चन है कि पित्त किसके द्वारा पैदा किया जाता है, तो यकृत के द्वारा। पित्त जमा होता है तो आपके पित्ताशय में जमा होता है। स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप कितना होता है, तो 120 मिमी व 80 मिमी होता है। अगला क्वेश्चन है कि दौड़ लगाते समय मनुष्य का रक्तचाप पर क्या असर पड़ता है, तो रक्तचाप आपका बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन है कि सामान्य जीवन काल में मनुष्य का हृदय लगभग कितनी बार धड़कता है, तो 2 अरब बार धड़कता है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि मानव शरीर में हृदय का कार्य है, तो पंपिंग स्टेशन की तरह। रक्त में लाल रंग किसके कारण से होता है, तो हीमोग्लोबिन के कारण। हीमोग्लोबिन में होता है तो लोहा होता है। शरीर में हीमोग्लोबिन का क्या कार्य है, तो ऑक्सीजन का परिवहन करना। अगला क्वेश्चन है कि हीमोग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक है, तो आरबीसी का महत्वपूर्ण घटक है। हीमोग्लोबिन का कार्य है तो ऑक्सीजन ले जाना। अगला क्वेश्चन है कि किसकी सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है, तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा लोहित कोशिका के द्वारा।
देखिए इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि लाल रक्त कणिकाएं आरबीसी कहाँ उत्पन्न होते हैं? तो ये आपके अस्थि मज्जा में उत्पन्न होते हैं। किसको आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है? तो प्लीहा को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि मनुष्य की लाल रक्त कोशिकाओं का जीवन काल कितना होता है? तो 120 दिन होता है। और डब्ल्यूबीसी का जीवन काल कितना होता है? तो डब्ल्यूबीसी का जीवन काल आपका 2 से 4 दिन तक होता है। तो इसे आप अच्छे से याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि पचे हुए भोजन में मौजूद विषैले पदार्थ का कौन सा अंग चूषण करता है? तो आपका यकृत करता है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि लाल रुधिर कणिकाओं कहाँ उत्पन्न होते हैं? तो लाल रुधिर कणिकाएं यानी कि आरबीसी आपके अस्थि मज्जा में उत्पन्न होते हैं। सफेद रक्त कण का मुख्य कार्य क्या होता है? तो रोग प्रतिरोध क्षमता धारण करना। मनुष्य में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? तो 31 जोड़ी। स्तनधारी किसमें यूरिया बनाते हैं? तो यकृत यानी कि लीवर में बनाते हैं। मूत्र का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? तो यूरोक्रोम के द्वारा। गुर्दे का कार्यात्मक यूनिट कौन सा है? तो नेफ्रॉन है। अगला क्वेश्चन है कि मानव शरीर के भीतर खून किसकी उपस्थिति के कारण नहीं जमता है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा हिपेरिन की वजह से नहीं जमता है। अगला क्वेश्चन है कि रुधिर में प्लाज्मा में किसके द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होती है? तो लिम्फोसाइट के द्वारा। एंटीजन प्रतिजन एक ऐसा पदार्थ है जो प्रतिरक्षी के निर्माण को बढ़ावा देता है। अगला क्वेश्चन है कि अपोहन का प्रयोग किस क्रिया को पूरा करने के लिए किया जाता है? तो वृक्क को पूरा करने के लिए किया जाता है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि मानव शरीर में रक्तचाप नियंत्रित होता है तो अधिवृक्क ग्रंथि से। जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होता है? तो एड्रिनल ग्रंथि से। मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कही जाती है? तो पीयूष ग्रंथि को। मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? तो पिट्यूटरी ग्रंथि है। अगला क्वेश्चन है कि गर्भाशय में शिशु के विकास की जानकारी हेतु किसका उपयोग किया जाता है? तो अल्ट्रासाउंड का। अगला क्वेश्चन है कि गाय और भैंस के थानों में दूध उतारने के लिए किस हार्मोन की सुई लगाई जाती है? तो ऑक्सीटोसिन का सुई लगाया जाता है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि मायोग्लोबिन में कौन सी धातु पाई जाती है? तो तांबा पाया जाता है। शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? तो थायराइड ग्रंथि है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा हार्मोन लड़ो उड़ो हार्मोन कहलाता है? तो एड्रिनल ग्रंथि कहलाता है। इंसुलिन एक प्रकार का है तो यह आपका एक प्रकार का हार्मोन है। कौन सा पदार्थ मानव शरीर में सबसे अधिक कठोर है? तो आपका एनामिल है। अगला क्वेश्चन है कि किस कोशिका में इंसुलिन स्रावित होता है? तो बीटा कोशिका के द्वारा आपका इंसुलिन स्रावित होता है। अगला क्वेश्चन है कि इंसुलिन उत्पादित होता है तो पेनक्रियाज के द्वारा उत्पादित होता है। अगला क्वेश्चन है कि हमारी छोड़ी हुई सांस की हवा में सी ओ टू की मात्रा लगभग कितना होता है? तो लगभग आपका चार परसेंट होता है। तो इसे आप अच्छे से याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि मनुष्य में त्वचा किस स्थान पर सबसे अधिक मोटी होती है? तो तलुए में होता है। अगला क्वेश्चन है कि मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? तो आपका फेफड़ा है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि मानव त्वचा को रंग देने वाला वर्णक कौन है? तो मेलानिन है। अगला क्वेश्चन है कि कंडरा जोड़ता है तो पेशी को हड्डी से जोड़ता है। मानव शरीर में कौन सी ग्रंथि ऐसी है जिसका संबंध शरीर की उत्तेजना से है? तो अधिवृक्क ग्रंथि है। मानव का मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है? तो 1350 से लेकर 1400 ग्राम तक होता है। मानव शरीर में सबसे लंबी अस्थि कौन सी है? तो उरु अस्थि है। अधिक ऊंचाई पर मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाएं पर क्या असर पड़ता है? तो संख्या में यह आपका आरबीसी बढ़ जाता है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि मानव रुधिर में कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर कितना होता है? तो 140 से लेकर 180 mg होता है। अगला क्वेश्चन है कि यदि किसी व्यक्ति की रुधिर वाहिकाओं की त्रिज्या कम हो जाए तो उसका रक्तदाब पर क्या असर पड़ेगा? तो रक्तदाब आपका बढ़ जाएगा। मानव शरीर की, मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिका बनती है? तो दीर्घ अस्थि में बनती है। अगला क्वेश्चन है कि मानव हृदय में कक्ष की संख्या होती है तो चार होता है। अगला क्वेश्चन है कि मानव शरीर में पैरों की हड्डी कौन कौन सी है? तो देखिए पैर में आपके दो हड्डी पाए जाते हैं, एक आपका टिबिया और एक आपका फिबुला हड्डी पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सी ग्रंथि सेक्स हार्मोन का स्राव करती है? तो एड्रिनल, एड्रिनल ग्रंथि। अगला क्वेश्चन है कि जब एक व्यक्ति वृद्ध हो जाता है तो सामान्यतः उसका रक्तदाब पर क्या असर पड़ता है? तो रक्तदाब आपका घट जाता है। देखिए इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि किस प्रक्रिया द्वारा ऑक्सीजन श्वसन के दौरान रुधिर में प्रवेश करती है और उसे फिर छोड़ देती है? तो परासरण के द्वारा। अगला क्वेश्चन है कि सेरेब्रम किससे संबंधित है? तो ब्रेन से संबंधित है। मनुष्य के ब्रेन का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? तो प्रमस्तिष्क है। कौन सा रक्त समूह सर्वग्राही है? तो आपका ए बी सर्वग्राही है। और सर्वदाता कौन है? तो आपका ओ है। अगला क्वेश्चन है कि मनुष्य में कुल कितनी हड्डी होती है? तो 206 हड्डी होती है। मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियाँ होती है? तो आठ अस्थियाँ होती है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि मनुष्य के शरीर में पसली कितने जोड़े होते हैं? तो बारह जोड़ी होती है। शरीर का सबसे प्रबल अस्थि कौन सा है? तो जबड़ा है। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन है? तो स्टेपीज है। मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन है? तो फीमर की हड्डी है। अगला क्वेश्चन है कि मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डियाँ होती है तो आपकी खोखली होती है। अगला क्वेश्चन है कि टिबिया नामक हड्डी कहाँ पाई जाती है? तो टांग में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि मानव शरीर के किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? तो जांघ यानी कि फीमर की हड्डी होती है। देखिए इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि वृद्धा अवस्था में मनुष्य की हड्डियां क्यों कमजोर हो जाती है? तो कैल्शियम की कमी की वजह से। एथलीट को किससे ज़्यादा जल्दी ऊर्जा मिलती है? तो कार्बोहाइड्रेट से। अगला क्वेश्चन है कि लंबे समय तक कठोर शारीरिक कार्य के पश्चात मांसपेशियों में थकान अनुभव होने का क्या कारण है? तो ग्लूकोज का अवक्षय। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि शरीर में ऊतकों का निर्माण किससे होता है? तो प्रोटीन से होता है। प्रोटीन को माना जाता है शरीर का निर्माण करने वाला। एंजाइम मूल रूप से क्या होते हैं? तो आपका प्रोटीन होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने में उत्तरदायी पदार्थ कौन सा है? तो आपका एंजाइम है।
सोयाबीन में प्रोटी, प्रोटीन का प्रतिशत कितना होता है? तो बयालीस परसेंट होता है। कैप्सूल का आवरण बना होता है तो स्टार्च का बना होता है। शहद का प्रमुख घटक कौन सा है? तो फ्रुक्टोज है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है। अगला आपका क्वेश्चन है कि कौन सी शर्करा तत्काल ऊर्जा देती है? तो ग्लूकोज देता है। शहद में मुख्यतः होते हैं तो कार्बोहाइड्रेट होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करता है तो कार्बोहाइड्रेट। अगला क्वेश्चन है कि शाकाहारी अधिकतम प्रोटीन खाते हैं तो दालों से खाते हैं। और आज का लास्ट क्वेश्चन दे रहा है कि मानव शरीर में वसा जमा होती है तो वसा ऊतक में होती है। तो आज हमने आपके लगभग बायोलॉजी से 102 क्वेश्चन लगाए, जो कि आपके आने वाले मध्य प्रदेश पुलिस के एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा।